दोस्तों अगर आप भी Rohit sharma और shubman gill को अच्छा बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों भारत वेस्टइंडीज के बीच पहले टेस्ट मुकाबले के पहले दिन Rohit sharma पहुंचे दोहरे शतक के करीब, तो यह देख shubman gill भी कहां रहने वाले थे पीछे, मैदान पर जड़ दिया शतक, छक्के चौकों की कर दी बरसात, ऐसा इतिहास देख पूरा भारत रह गया हैरान। तो दोस्तों आखिर भारत वेस्टइंडीज के बीच पहले टेस्ट मुकाबले के पहले दिन का मैच आपको वीडियो में तो दिखाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि Rohit sharma, shubman gill, Virat Kohli, Jadeja, Rahane में से कौन अच्छा बल्लेबाज है? अपनी कीमती राय हमें नीचे comment में जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों जैसे कि आप सभी तो जानते हैं कि भारतीय टीम वेस्टइंडीज के खिलाफ दो मैचों की टेस्ट सीरीज में भाग ले रही है और अब पहले टेस्ट मुकाबले में भारतीय टीम के ओपनर बल्लेबाजों ने पहले बल्लेबाजी करते हुए यहां भारतीय दर्शकों को चौंका कर रख दिया है। दरअसल दोस्तों हुआ ये कि वेस्टइंडीज के कप्तान क्राइग ब्रेथवेट ने टॉस जीतकर सबसे पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और यहां पर भारतीय टीम को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया। जब भारत की तरफ से shubman gill और Rohit sharma ने पारी की शुरुआत की तो हर किसी को उम्मीद तो लग रही थी कि यह दोनों बल्लेबाज एक अच्छी साझेदारी करके टीम इंडिया के स्कोर को जरूर आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि दोस्तों पिछले काफी लंबे समय से देखा गया है कि ना तो Rohit sharma टेस्ट क्रिकेट में अपना फॉर्म दिखा पा रहे हैं और ना shubman gill. भले shubman gill ने T20 और वनडे सीरीज में कमाल का प्रदर्शन कर दिखाया, लेकिन टेस्ट में तो वो अभी भी फ्लॉप साबित हो रहे थे। लेकिन आज इन सभी बातों को गलत इन दोनों बल्लेबाजों ने साबित कर दिया। दरअसल दोस्तों जब मैदान पर shubman gill और कप्तान Rohit sharma उतरे तो दोनों बल्लेबाजों ने आते संग ही बड़े शॉट लगाने पर विश्वास जताया, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि यह दोनों बल्लेबाज जब भी रुककर खेलते हैं तभी इनका विकेट गिर जाता है। लेकिन जब हाथ खोलकर इन दोनों बल्लेबाजों ने मैदान पर रन बरसाए तब जरूर भारतीय टीम 400 रन के भी आंकड़े को पार करने में कामयाब हो सकी है। और यहाँ पर Rohit sharma और shubman gill ने भी आज यही किया, जहां दोनों बल्लेबाज ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए नजर आए। हालांकि इस बीच वेस्टइंडीज के गेंदबाज और उनके कप्तान भरपूर कोशिश कर रहे थे कि जैसे तैसे करके इन दोनों बल्लेबाजों को आउट किया जाए, लेकिन दोस्तों यहां पर सारी कोशिशें नाकामयाब होती हुई नजर आ रही थी और भारतीय बल्लेबाजों ने अपना जौहर दिखाते हुए सबसे पहले तो 50 रन की साझेदारी को अंजाम 54 गेंदों पर दिया। और दोस्तों एक बार अगर 50 रन की साझेदारी Rohit sharma और shubman gill के बीच हो जाती है टेस्ट क्रिकेट में तो अक्सर देखा गया है कि एक लंबे स्कोर तक यह दोनों बल्लेबाज जाते हैं। और आज पहले दिन के मुकाबले में यही देखने के लिए भी मिला, क्योंकि दोस्तों आज के इस मुकाबले में shubman gill जहां अपना अर्धशतक भी पूरा कर लेते हैं और अर्धशतक पूरा करने के बाद shubman gill तेज गति से रन बनाने शुरू कर देते हैं। हालांकि इस दौरान shubman gill ने इस बात की परवाह बिल्कुल नहीं की कि उनका विकेट यहां अगर टेस्ट क्रिकेट में गिर गया तो काफी ज्यादा दिक्कतों का सामना भारतीय टीम को करना पड़ सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी shubman gill ने ताबड़तोड़ अंदाज में रन बनाने शुरू कर दिए और यहां पर वो आज के इस मैच में अपना शतक भी पूरा कर 83 गेंदों पर वापस लौट गए, जहां उनको अपने जाल में अल्जारी जोसेफ ने फंसा लिया और shubman gill ने आज के इस मुकाबले में 108 रन की शतकीय पारी खेली। अब shubman gill तो आउट हो चुके थे। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए अजिंक्य रहाणे मैदान पर आए, जहां अजिंक्य रहाणे ने आज rohit sharma के साथ मिलकर टीम का भार संभाला। हालांकि इस दौरान अजिंक्य रहाणे ने तो थोड़ी धीमी गति से रन बनाए, लेकिन दूसरे छोर पर खड़े कप्तान rohit sharma अपनी आंखें बखूबी जमा चुके थे और वो जानते थे कि मैदान पर कैसी बल्लेबाजी करना अब आवश्यक हो चुका है। और यहाँ पर rohit sharma ने ताबड़तोड़ अंदाज में शॉट लगाते हुए कवर्स की तरफ, डीप की तरफ और लॉन्ग ऑफ की तरफ छक्के जड़कर उन्होंने अपना शतक पूरा किया और rohit sharma ने टेस्ट क्रिकेट में अपना सबसे तेज शतक पूरा करके इतिहास भी रच दिया। तो वहीं rohit sharma की बदौलत टीम इंडिया ने आज के ही दिन 300 रन के आंकड़े को भी पार कर लिया और मुकाबला अभी भी जारी है और पूरे भारत को यही उम्मीदें लग रही हैं कि मैच में rohit sharma जरूर दोहरा शतक भी जड़ेंगे। हालांकि पहला टेस्ट मुकाबला भारत और वेस्टइंडीज के बीच 12 तारीख को शुरू होगा, लेकिन उससे ठीक पहले भारतीय टीम ने बल्लेबाजी करते हुए यहां यह तो दर्शा दिया है कि वेस्टइंडीज के खिलाफ आखिर पहले टेस्ट मुकाबले में कौन कितने रन बनाता हुआ दिखाई देने वाला है। और यहाँ पर rohit sharma और shubman gill के फॉर्म में आते से ही भारत का हर एक नागरिक भी काफी ज्यादा खुश है। और अब आप सभी की क्या राय है भारतीय टीम की ऐसी बल्लेबाजी के बारे में और आप भारत को 10 में से कितने नंबर दोगे? अपनी कीमती राय हमें नीचे comment में जरूर बताइएगा।